आसमान से बरस रहे अंगारों में फिलहाल कोई कमी की उम्मीद नहीं है। चुभती जलती गर्मी से कोई भी राहत मिलने के आसार नजर नहीं आ रहे हैं। हीट वेव लोगों की मुसीबतें बढ़ाता रहेगा। चिलचिलाती धूप, चुभने वाली सूरज की किरणें और गर्म हवाएं लोगों को अभी कुछ दिनों तक यूं ही परेशान करती रहेंगी। मौसम विभाग के मुताबिक अगले कुछ दिनों में उत्तर पश्चिम भारत में तीन से चार डिग्री की वृद्धि के साथ लोगों की मुसीबतें और बढ़ सकती हैं। केवल दिल्ली में मई के अंत तक दिल्ली का अधिकतम तापमान 45 से लेकर 46 डिग्री के बीच बना रहने का अनुमान जताया गया है और वहीं न्यूनतम तापमान 30 से लेकर 32 डिग्री सेल्सियस तक जा सकता है। मई तक के लिए दिल्ली में हर दिन के लिए हीट वेव का अलर्ट जारी किया गया है। दक्षिण पश्चिम मानसून आमतौर पर 1 जून के आसपास केरल में प्रवेश करता है और उसके बाद ये उत्तर की ओर बढ़ता है। 15 जुलाई के आसपास पूरे देश को कवर कर लेता है। इससे पहले 22 मई को मानसून अंडमान निकोबार में दस्तक देता है। हालांकि इस बार अंडमान में मानसून का आगमन सामान्य से तीन दिन पहले यानी कि 19 मई को हो चुका है। अंडमान के बाद मानसून सबसे पहले केरल में आता है। उम्मीद जताई जा रही है कि इस बार 30 मई को वहां मानसून दस्तक दे देगा। उसके बाद ही मानसून की आगे की स्थिति मौसम विभाग मॉनिटर करता है। दिल्ली में मानसून के दस्तक देने की सामान्य तारीख 25 से 30 जून के बीच है और लगातार बढ़ता तापमान लोगों की मुसीबतें बढ़ाता जा रहा है। पूरा उत्तर भारत इस वक्त भीषण गर्मी की चपेट में है। देश के कई इलाकों में तापमान 48 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच चुका है। आशंका जताई जा रही है कि राजस्थान में आने वाले दिनों में तापमान 50 डिग्री सेल्सियस तक भी पहुंच सकता है। भारत का एक बड़ा हिस्सा गुरुवार को लगातार सातवें दिन लू की चपेट में रहा। राजस्थान के बाड़मेर में पारा अड़तालीस दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गया, जो कि इस साल तक अभी तक देश में दर्ज किया गया सबसे अधिक तापमान है। उत्तर भारत के आठ राज्यों में पारा 43 डिग्री से ऊपर बना हुआ है। गुजरात में भी पारा 45 के पार पहुंच चुका है। भीषण गर्मी से केवल भारत ही नहीं बल्कि उसका पड़ोसी देश पाकिस्तान भी प्रभावित है। पाकिस्तान में भी तापमान लगातार रिकॉर्ड तोड़ रहा है। गुरुवार को वहां तापमान 50 डिग्री सेल्सियस तक दर्ज किया गया। पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, गुजरात और मध्य प्रदेश में कम से कम 16 स्थानों पर गुरुवार को अधिकतम तापमान 45 डिग्री सेल्सियस या उससे ऊपर रिकॉर्ड किया गया। मौसम विभाग के मुताबिक भीषण गर्मी की लहर से अभी अगले पांच दिनों तक राहत मिलने की उम्मीद नहीं है। मध्य प्रदेश के गुना में अधिकतम तापमान छियालीस दशमलव छह डिग्री सेल्सियस, गुजरात के अहमदाबाद में पैंतालीस दशमलव नौ डिग्री सेल्सियस और उत्तर प्रदेश के उरई में 45 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। हालांकि दिल्ली में गुरुवार को अधिकतम तापमान में थोड़ी गिरावट दर्ज की गई, लेकिन इस साल के लिए ये सामान्य से एक डिग्री ऊपर रहा।
मौसम विभाग ने राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के लिए रेड अलर्ट जारी किया है। आशंका जताई गई है कि इस दौरान सभी उम्र के लोगों के लिए गर्मी की बीमारी और स्ट्रोक की संभावना बहुत बढ़ सकती है। परेशानी वाली बात यह है कि रात का उच्च तापमान भी खतरनाक माना जाने लगा है, क्योंकि इससे शरीर को ठंडा होने का मौका नहीं मिलता और तनाव बढ़ सकता है। झारखंड के भी कई इलाकों में लगातार गर्मी की वजह से लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। वहीं राज्य के कुछ इलाकों में बारिश ने राहत तो दी, लेकिन कई इलाकों में भीषण गर्मी से लोग अभी भी परेशान नजर आ रहे हैं। कमोबेश बिहार का भी ऐसा ही हाल है, जहां गर्मी से लोग परेशान हैं। दोपहर में सड़कें सुनी हो जा रही हैं। मौसम के ताज़ा अपडेट्स के लिए देखते रहिए हमारा यूट्यूब चैनल। इसे आप सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं ताकि लेटेस्ट अपडेट आप तक तुरंत पहुंच सके। अगर चैनल पसंद आया तो इसे अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करें, कमेंट करें और लाइक करें। हमें आपके कमेंट का इंतजार रहेगा।